गोंदिया एंकर। गोंदिया नगर परिषद गोंदिया की हिंदी प्राथमिक गोंदिया खुर्द पाठशाला में प्राचार्य सत्यम द्वारा टीसी देने के बदले पंद्रह रुपए के नगर परिषद नियम होने के पश्चात भी अवैध रूप से 200 से 500 रुपए तक की वसूली शुरू है, जो कि नियम अनुसार पूरी तरह गलत है।
छोटा गोंदिया, गोविंदपुरा, संजय नगर यह मेहनत मजदूरी करने वालों किसानों वर्ग का क्षेत्र है, जिनके लिए दो वक्त की रोटी का इंतजाम करना भी काफी कठिन साबित होता है। ऐसे गरीब लोगों से पंद्रह रुपए की जगह 200 से 500 की वसूली कहां तक जायज है, और वह भी उन शिक्षकों द्वारा जिनको शासन पढ़ाई के लिए मोटी रकम प्रतिमाह सैलरी के रूप में दे रही है, फिर भी गरीब लोगों को परेशान करने में इन्हें मजा आ रहा है, जिसके लिए स्कूल सुधार की जाली स्लिप भी अब तक पहली बार दी गई है, जिस स्लिप में बुक नंबर और स्लिप नंबर तक दर्ज नहीं है। अभी तक इतने वर्षों में पहली बार स्लिप दी गई, जो कि पालक द्वारा मांगने पर की। अगर स्लिप नहीं दी तो वह दो सौ रुपये टीसी के नहीं दूंगा, तब पहली बार स्लिप दी गई है। आज तक अनेक पालकों से बिना स्लिप के ही अवैध वसूली हजारों रुपए की की गई है, जिसका कोई हिसाब किताब नहीं है, जो कि नियम अनुसार गलत है। ऐसी किसी भी प्रकार की स्लिप देने का नगर परिषद स्कूलों में कोई प्रावधान नहीं है। प्राचार्य मैडम को खुद बराबर लिखते नहीं आता। टीसी में आधे शब्द हिंदी और आधे शब्द इंग्लिश में लिखे हैं, उन्हें अक्षरों में दो सौ रुपये तक लिखते नहीं आता और ऐसे प्राचार्य मैडम को बच्चों का भविष्य सुधारने का जिम्मा नगर परिषद प्रशासन द्वारा सौंपा गया है, प्राचार्य बनाया गया है। जब उन्हें खुद ही लिखते नहीं आता तो वे बच्चों का भविष्य कैसे संवारेंगे? इस और नगर परिषद प्रशासन द्वारा विशेष ध्यान देने की आवश्यकता है। अवैध वसूली के खिलाफ महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना गोंदिया जिले की ओर से नगर परिषद के मुख्य अधिकारी करण कुमार चौहान, शिक्षा अधिकारी जिला परिषद गोंदिया को शिकायत की गई है, जिस पर नगर परिषद के मुख्य अधिकारी करण कुमार चौहान ने जल्द से जल्द इस प्रकरण की जांच कर कार्रवाई करने की बात कही है। गोंदिया से BCN news के लिए अभिषेक भटनागर की रिपोर्ट।